स्रेमत भगवत गीता पाट के निहम पहला भगवत गीता पढ़ने के लिए सुबह का समय सबसे उत्तम माना जाता है क्योंकि इस समय मन मस्तिस्क और वात्तवरण में सांतिव सता सकरात्मकता होती है गीता का पाट हमेशा इसनान के बाद और सांत चित मन से ही करना चाहिए तीसरा पाट करते समय बेजविच में इधर उधर की बाते नहीं करनी चाहिए और ना ही किसी कारे के लिए बार बार उठना चाहिए सापसपाई वाले इस्थान और जमीन पर आसन बिछाकर ही गीता का पाट करना चाहिए चोथा गीता के प्रत्यक अध्याय को सुरू करने से पहले और बाद भगवान श्रीकृष्ण और गीता के चरण कमलों को इस पार्ष करना चाहिए करना चाहिए